हाई फ्रेंज नश्कार वेल्कम एक डूमें चैनल तो फ्रेंज आज जे सब्सक्राइब बताने जा रही है बहुत ही लजी यह बहुत ही टेस्टी बनने वाली है आप ज़रूर इस वीडियो को पूरे देखें तो चलिए इसको बनाती हूं बनाने से पहले रिक्वेस्ट है कि भिन्डी को देखें वह चोटा भी नहीं काटी हूँ मीडियम साइच में से काट ली हूं दोखें उसके बाद इसको देखें इतने साइच में काट जाए जले हूं इसको लगभग 60-70% पकाना है पर इसको ढखेंगे नहीं तो यहां नमक डालेंगे नमक डालेंगे यह शॉप्ट हो जाएंगे यह फिर सब्जीर ठीक नहीं बनेंगे इसका दही भिंडी इसको कड़कराना चाहिए उसके लिए मैं यहां तेज आज में इसको फ्रै कर रही हू इसको तीन से चार मिनट ही ऐसे ही मैं इसको फ्रै की है और देखिए इसको निकाल ले हूँ चलिए यहां दो मिनट से तीन मिनट लगा यह 60-70% यह पक गया है इसको ढख देते तो यह सॉप्ट हो जाता लेकिन नहीं ढखे और यहां देखिए मैंने यहां दो प्याज ली इसको देखिए ऐसे ही निकाल दी हूँ अलग-अलग उसके चलिके निकालने के बाद उसके अलग-अलग कली निकालने के बाद आधा चमच तेल में इसको थोड़ी सी एक चुटकी नमक डाल दे रही हूँ और इसको ऐसे ही इधर से उधर उलट-पलट करके इसको घुमा द हैंगे तो जब भी मैं इसे सब्जी में डालू इसे टेस्ट अच्छा नहीं आएगा कच्छा बने आएगा ऐसे में पका दी बहुत ज्यादा पकाई भी नहीं हूं इसको भी एक मिनट के लिए ही एसे कढ़ाई में इसको फ्राइक हूं अब यह नकच्छा है ने तो सौफ्ट हुआ है बहुत ही अच्छा बना एदम कड़क और यह इसको भी मैं तेज आँच में ही फ्राइक हूं अब यहां फिर से मैंने एक से डर्शे मज़तेल डाली हूं और यहां एक प्याज ली हूं प्याज को एदम चौप काट ले यह तो पीज लें मैं यहां बहुत चौप का कर लेती हूं मसाले में देखी मैंने यहां आधा कटोड़ी दही ली हूं लग एक कप दही ली हूं और इस दही में मैं सारी मसाले इसी में डाल दूंगी हां कि इसी में सारी मसाले डाल रही हूं देखी यहां नमक डाल रही हूं एक चमच मैंने यहां नमक डाला है साधा न गोल की अजिरह का मिक्स है पोडर बढाली हूं वह भी आधी चमच है दोनों मिला के उसके बाद यहां मीट मसाला में आधा छमच डाल रहे हूं नहीं यह पेकेट है पेकेट से ही मैंने आधा चमच ही डाली है वह जाधी मसाले डालने की जोरत भी नहीं है और एक टमाटर अब इसको तीन से चार मिनट पकाएंगे यह पूरी अच्छी तरीके से पक गया है पूरा पेश्ट बन गया है उसके बाद इसका देखिए इसमें अब भिंडी डालेंगे बहुत ज्यादा पानी रहने बाद ना डालें तो वह भिंडी जो है कि सब घांटी बन जाएगा तो यहां भिंडी डाल दी हूं इसके एक मिनट के लिए पकाएंगे ताकि इसमें नमक अंदर शल जा नमक मसाले उतने ही इसको इसमें ग्रेवी रखें और देखिए यह पक गया है और एक से दो वाल इसमें आने देते हैं उसके बाद इसमें मैं यहां जो प्याज बनाई थी प्याज को डाल दोंगी देखिए मसाले में यह एब्जॉब कर लिया है भिंडी मसाले अब इसमें जो प्याज बनाई थी उसको डाल दिते हैं यह एक से दो मिनट इसको पकाने बहुँ ज्यादा पकाने के बाद क्या होगा कि यह सौप बहु ज्यादे हो जाएंगे मैंने कसूरी मेथी यह तो धनिया डाल दें इसका भी टेस्ट बहुत अचा रहे स्टूडेन स्टैल का टेस्ट आएंगे कसूरी मेथी डाल दी हूँ इसके उपर से जो प्याज फ्रै करके रखी ती उसको डाल दी हूँ और प्याज डानने के बाद देखिए यह सबजी तयार है दही भिंडी लाजवाब बन है जरूर बनाईए